नमस्कार, मैं नाजमीन खान और आप देख रहे हैं SPN9news। भारतीय दंड संहिता का नाम बदलकर भारतीय न्याय संहिता रखने के बाद कुछ कानूनों में बदलाव किया गया और बदलाव के साथ हिट एंड रन मामले में भी यहां पर कानून बदलता हुआ नजर आया। इस कानून के बदलने के बाद तमाम ट्रक ड्राइवर की हड़ताल पूरे देश भर में देखने को मिली। हड़ताल की बात करें तो यहाँ पर सबका कहना है कि जो हिट एंड रन मामले में कानून यहाँ पर बदला गया है, ये सीधे-सीधे तौर पर ड्राइवरों के खिलाफ है। ये ऐसे फैसले हैं, ये ऐसे नियम हैं जो आम जनता को कहीं ना कहीं मुश्किलों में डाल देंगे, उनकी और भी परेशानियों को बढ़ा देंगे। जानकारी के अनुसार आपको बता दें कि जो भारतीय न्याय संहिता में हिट एंड रन मामले में कानून बदला गया है, इसमें अगर कोई चालक यानी कि जो गाड़ी चलाता है, अगर उसकी गाड़ी से किसी की हत्या हो जाती है, यानी कि गाड़ी से टकरा जाता है और उसकी मौत हो जाती है या वो घायल हो जाता है, तो ऐसे समय में जो सजा का प्रावधान था उस समय को बढ़ा दिया गया है और यहाँ पर जुर्माने की रकम को बढ़ा दिया गया है। सात लाख रुपए देने पड़ेंगे अगर आपकी गाड़ी से किसी व्यक्ति की यहाँ पर हत्या हो जाती है या आपकी गाड़ी से वो टकरा जाता है। वहीं दस साल की सजा सुनाने की बात की गई है। इससे पहले आपको ये बता दें कि इस कानून में ऐसा देखने को मिला था कि अगर आप गिरफ्तार भी होते हैं तो आपको जमानत मिल जाती है, यहाँ पर दस साल की सजा नहीं सुनाई जाती थी। इसके साथ साथ यहाँ पर मुआवजे की बात करें तो वो भी राशि कम थी, लेकिन अब जो रकम बढ़ाई गई है यहाँ पर जुर्माने की और जो सजा की जो अवधि बढ़ाई गई है, इसको लेकर तमाम विपक्षी पार्टियां अब ड्राइवरों के समर्थन में उतरती हुई नजर आ रही है। पहले मध्य प्रदेश में बात करें तो कांग्रेस पार्टी की तरफ से कांग्रेस प्रदेश अध्यक्ष जीतू पटवारी ने कहा कि मध्य प्रदेश में भी बड़ा चक्का जाम देखने को मिल रहा है। ट्रक ड्राइवर इसकी हड़ताल कर रहे हैं। इस कानून के खिलाफ सिर्फ ट्रक ड्राइवर ही नहीं बल्कि तमाम और निजी वाहनों के ड्राइवर भी हड़ताल करते हुए नजर आ रहे हैं और उनका सीधे तौर पर यह कहना है कि कानून में बदलाव होना चाहिए। तो जीतू पटवारी की बात करें तो उन्होंने सीधे तौर पर कहा है कि मोहन सिंह यादव जो मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री हैं, उन्हें केंद्र सरकार से मुलाकात करते हुए यानी देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से मुलाकात करते हुए, गृह मंत्री अमित शाह से मुलाकात करते हुए कुछ बड़े फैसले लेने चाहिए, क्योंकि ये फैसले आम लोगों के खिलाफ नजर आते हैं। तो वहीं उत्तर प्रदेश में बात करें जो लोकसभा चुनाव को देखते हुए एक्टिव नजर आते हैं चंद्रशेखर आजाद, उनका भी सीधे तौर पर बड़ा बयान सामने आया है। वो भी जीतू पटवारी के समर्थन में कहीं ना कहीं उतरते हुए ये कहते हुए नजर आ रहे हैं कि ये जो कानून बनाया गया है इसमें बदलाव होना चाहिए। इस कानून को यहाँ पर आप जनता विरोधी बताते हुए चंद्रशेखर आजाद नजर आ रहे हैं। उनका ट्वीट भी आपको सामने दिख जाएगा, जो सीधे-सीधे तौर पर कह रहे हैं कि केंद्र सरकार जैसे यहाँ पर नियम लाती है वो आम जनता के खिलाफ ही होते हैं और आम जनता को कहीं ना कहीं मुश्किलों में डालने के होते हैं। तो अब ऐसे में आपको बता दें कि जो बड़ा यहाँ पर फैसला लिया गया है, इस बदलने की बात की गई है, कानून में बदलाव करने की बात की गई है। अब देखना होगा कि क्या कुछ फैसला यहाँ पर केंद्र सरकार लेती हुई नजर आती है। इस मुद्दे पर आपकी क्या राय है, कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। देखते रहें SPN9news। धन्यवाद।